लोग इने फिश खड़ीदा है अब ये फिश को हम लोग देखिया ना कि ये हम लोग ने इसको अब ये फ्रायर में डालेंगे जैसे आप देख रहे हैं पुरा वो डिप्रायर में डाले हैं और वो हमारी मचली है और माशालला ये ये भाई साब है इस तरफ प्राय होने के बाद निकाल रहे हैं उसके बाद इस तरफ में बैक करेंगे और फिर उसके पास एक स्पेशल मचली वाली काटून है ये काटून बॉक्स पर डालेंगे तब ये जाए करके ये डेलिवर होगा माशालला कि देख रहे हैं ये काटूनों में भी मदीनाल मनवरा लिखा हुआ है इस तरह पैकेजिंग कर रहे हैं इस पाइसेज डाल रहे हैं तो रैप करकर करके तब ये साड़े बॉक्सेज में डालेंगे इस पाइसे पावडर जो ढ़ालेंगे ये जो हम लोग का फीश जो है ये फ्राइब हो रहा है ये आप जो यहाँ पर यह लोग रखेंगे पर ये देखिये सारे इस तरह से लोग सॉट आउट कर रहे हैं और आप यह तरह राइस है रेडी राइस है और आप राइस भी ले सकते हैं फीश और राइस खा सकते हैं जितने भी यह जो आप देख रहे हैं यह सारे राइस के लिए हैं कि हमारी जो फीच है अभी बाकी अभी मुकमल भी नहीं हुई है इसे के लिए अंदर ही है अभी रात के 11 बच के बावन मिनट में इसे के लिए रश कम है नहीं तो आप दीन में आईएगा तो बहुत रश रहेगा यहां आपको बहुत वेटिंग में आपके बाद आपको आपकी फिश आपकी फराई किये कर दिये जाएगी अब हमारी फिश जो है वो फ्राई होने वाली है अब इसको लोग परीदेर और इसको पकाएंगे फिर आप माशाल्ला इस तरह का इनका सेट अप है कि अब है कि टेंप्रेचर काफी हाई है कि इसको बार बार उसको पलतना पड़ता है ताकि अच्छी तरह यह पक जाए यह पूरा डीप पुराई है माशाल्लो जैसा अब देख रहे हैं पुरे तेल पर यह पुराई हो रही मश्की अब फिश को निकाल दिये माशाल्ला अब यह पैकेजिंग करेंगे इन्हों ने ने पेपर लिया है और इसमें यह स्पाइसी पावडर वहां पच्छी डख रहे हैं इसको रैप करकर के यह स्पेशल कार्टून है जिसमें अब देख रहे हैं यह फिश का यह है इस कार्टून पर डालेंगे और मदीनल मनवरा का यह पिस्टात यह चटनी देते हैं मदीना फिश मार्केट